हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? अक्सर मैं आपके सामने नई नई जानकारी लाता रहता हूं, जो आप कमेंट करते हैं उन पर वीडियो जरूर बनाता हूं। तो आज भी ऐसी कमेंट लेकर आया हूं जो आपकी काउंसलिंग से संबंधित हैं। वो कमेंट्स पहले मैं पढ़ देता हूं जिसको आपको अंदाज हो जाए आज की वीडियो का टॉपिक क्या है। तो दोस्तों ये वो कमेंट्स हैं जो सरकारी आदेश के अनुसार जिनका मैं आंसर देने वाला हूं। पहला जो प्रश्न है वो है वेरिफिकेशन में मार्कशीट चाहिए या डिग्री। दूसरा क्वेश्चन है वर्ग एक में सत्रह हजार पोस्ट पर भर्ती थी, फिर पंद्रह हजार पर कैसे हो रही है। इसके बाद गणित विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत कौन कौन से विषय आते हैं। बहुत से भाई बहनों को कंफ्यूजन है कि सर मैथ्स से एग्जाम दिया है तो उसके अंतर्गत कौन से जो विषय हैं वो आते हैं, विज्ञान के अंतर्गत कौन से आते हैं, सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत कौन से आते हैं। बहुत से लोगों के मन में कंफ्यूजन है कि सर क्या फाउंडेशन कोर्स से हिंदी एवं अंग्रेजी के टीचर बन सकते हैं, तो इस बारे में बात करेंगे। वर्ग एक जनजाति विभाग की काउंसलिंग कब से शुरू होगी, इस बारे में बात करेंगे। वर्ग तीन के एग्जाम कब से शुरू होंगे, डॉक्यूमेंट्स में त्रुटि होने पर कोई परेशानी होगी क्या, दोनों विभाग में चयन सूची एक जैसी है, फिर और अभ्यर्थियों को कैसे जॉब मिलेगी, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, वेरिफिकेशन सेंटर का पता कैसे चलेगा। और आखिरी क्वेश्चन है वर्ग दो जनजाति विभाग की पोस्ट कब तक जारी होंगी। तो इन सभी क्वेश्चनों के मैं आज आंसर देने वाला हूं दोस्तों। तो दोस्तों आपका जो पहला क्वेश्चन है कि वेरिफिकेशन में मार्कशीट चाहिए या डिग्री चाहिए, तो दोस्तों इसमें आप वेरिफिकेशन में मार्कशीट ले जा सकते हैं क्योंकि वही आपने अपलोड की है। आपने शुरू से देखा होगा प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड से लेकर आपकी काउंसलिंग तक पूरा जो काम हुआ है वो मार्कशीट पर ही हुआ है, यानी कि वो प्रमाण पत्र है आपके एजुकेशन से संबंधित। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर कोई कंफ्यूजन अपने मन में ना रखें, आपकी मार्कशीट से ही आपकी काउंसलिंग हो जाएगी। तो पहला क्वेश्चन जो है वो क्लियर हो जाता है और इस पर मैं काफ़ी वीडियो पहले भी ला चुका हूँ। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, वर्ग एक में सत्रह हज़ार पोस्टों पर भर्ती थी, फिर भी पंद्रह हज़ार पर कैसे हो रही है, यानी कि दो हज़ार पोस्टें हमारी कहाँ चली गई, बहुत से लोगों के मन में कंफ्यूजन है। तो मैं गवर्नमेंट के आदेश अनुसार इसका आंसर देने की कोशिश कर रहा हूँ। तो दोस्तों इसके लिए हमें प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की साइट पर जाना पड़ेगा और वो नोटिफिकेशन निकालना पड़ेगा जिसमें यह लिखा था कि सत्रह हज़ार पोस्टों पर भर्ती हो रही है, तभी हम इसका आंसर ढूंढ पाएंगे। तो जैसे ही आप जाएंगे तो आपको सबसे पहले कहाँ पर क्लिक करना है दोस्तों, आवेदन पत्र पर। आवेदन पत्र पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो जो भी जॉब्स निकलती हैं उसकी नोटिफिकेशन यहाँ पर आपको मिल जाएंगे दोस्तों। तो हम वर्ग एक की बात कर रहे हैं और वर्ग एक के जो एग्जाम थे वो दो हज़ार अठारह में हुए थे। तो इसकी जो रूल बुक आई है यानी वर्ग एक की, वो ये डली हुई है। तो यहाँ से आप इसकी रूल बुक डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो इसकी रूल बुक ओपन हो जाएगी। अब ये वर्ग एक की रूल बुक है दोस्तों और इसी में हमें उसका आंसर मिल जाएगा। तो जैसे ही हम इसे नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको इसका आंसर मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं उच्च माध्यमिक शिक्षक यानी कि वर्ग एक, और ये इनका न्यूनतम वेतन रुपए दिया गया है, ठीक है। इसमें आप ऊपर देखेंगे यहाँ पर कि उच्च माध्यमिक शिक्षक सत्रह हजार पोस्टें हैं ना लगभग। पदों की संख्या में कमी या वृद्धि हो सकती है, तो ये नियम है कि कमी भी हो सकती है और वृद्धि भी हो सकती है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे प्रथम चरण में पंद्रह हजार पदों की पूर्ति की जाएगी, है ना, ठीक है। तो प्रथम चरण यानी कि फर्स्ट काउंसलिंग में कितनी पोस्टें होंगी, पंद्रह हजार। शेष पदों की पूर्ति द्वितीय चरण में की जाएगी, यानी कि सेकंड काउंसलिंग में द्वितीय चरण की की जाएगी। तो ये इसका पहले ही उन्होंने लिख दिया था वर्ग एक में, शायद आपने ध्यान ना दिया हो, लेकिन साफ लिखा था कि टोटल पोस्टें सत्रह हजार ही हैं, लेकिन प्रथम यानी कि फर्स्ट काउंसलिंग में पंद्रह हजार पदों की पूर्ति की जाएगी। तो अभी पंद्रह हजार भरे जा रहे हैं, द्वितीय काउंसलिंग में दो हजार पोस्टें और आपकी आ जाएंगी, क्योंकि जो पदों की शेष पदों की पूर्ति द्वितीय चरण में की जाएगी। तो पहला जो क्वेश्चन था उसका आंसर यही है। अब दोस्तों हमारा तीसरा क्वेश्चन है कि गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत कौन-कौन से विषय आते हैं। तो इसे भी हम गवर्नमेंट के जो आदेश निकला है उसी के हवाले से आंसर देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों इसके आंसर के लिए हमें टीचर्स रिक्वायरमेंट एंड काउंसलिंग जो फोल्डर आपके एमपी ऑनलाइन पर बना हुआ है उसके लोक शिक्षण संचालय मध्य प्रदेश डीपीआई के फोल्डर में जाना होगा। और वर्ग एक हो या वर्ग दो, कहीं भी आप क्लिक कर सकते हैं, क्योंकि दोनों के लिए आदेश सेम निकले हुए थे, जो कि आपकी नियोजन की प्रक्रिया है। और यहाँ पर हमें चाहिए नियोजन की प्रक्रिया से संबंधित आदेश। तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो ये आदेश ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको विषय का पता चल जाएगा। अब दोस्तों ये आदेश ओपन हो चुका है। इसमें लिखा है मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग मंत्रालय भोपाल। और ये आदेश जो है उसका आप विषय वस्तु देखेंगे तो इसमें लिखा है प्राथमिक शिक्षक, माध्यमिक शिक्षक तथा उच्च माध्यमिक शिक्षकों के नियोजन की प्रक्रिया। इसी में आपके सब्जेक्ट दिए गए हैं, जिसके अंतर्गत मैथ हो, आपका साइंस हो या सोशल साइंस हो, उसके सब्जेक्ट दिए गए हैं। वर्ग एक की बात करें हम तो देखें, हाई स्कूल उच्च माध्यमिक विद्यालय में अध्यापन कार्य हेतु नियोजित किए जाने वाले उच्च माध्यमिक शिक्षक की पात्रता परीक्षा विषयवार होगी। पात्रता परीक्षा हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, गणित। अब जीव विज्ञान में कौन कौन से दो सब्जेक्ट हैं, एक वनस्पति विज्ञान हो या आपके पास प्राणी विज्ञान हो, यानी जूलॉजी और बॉटनी, इनमें से आपके पास कुछ होना चाहिए। उसके बाद भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, इतिहास, राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र, भूगोल, समाज शास्त्र, कृषि, वाणिज्य एवं गृह विज्ञान विषय में आयोजित की जाएगी। आवेदकों को संबंधित विषय में स्नातकोत्तर यानी कि एमए की उपाधि नियम अनुसार उल्लिखित प्रावधान के अनुसार धारित करना अनिवार्य होगा। अब इसी के नीचे हम यदि जाते हैं दोस्तों तो हमें सेकेंड जो है वर्ग दो का, उसके विषय भी मिल जाएंगे। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक दशमलव दो पॉइंट में माध्यमिक विद्यालय में अध्यापन कार्य हेतु नियोजित किए जाने वाले माध्यमिक शिक्षक की पात्रता परीक्षा विषयवार होगी। परीक्षा के विषय गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत एवं उर्दू होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैथ है, विज्ञान यानी कि साइंस है, फिर सामाजिक विज्ञान सोशल साइंस है, उसके बाद फिर आपके भाषा के टीचर हैं हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत एवं उर्दू होंगे। अब किस भाषा के अंतर्गत कौन से विषय आते हैं वो भी आप इसमें देख सकते हैं, है ना। तो इसमें लिखा है गणित विषय के अंतर्गत अभ्यर्थियों गणित अथवा भौतिक शास्त्र अथवा इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग जिन्होंने की है वो भी वर्ग दो में क्वालिफाइड कर सकते हैं, है ना, जो मैथ के अंदर ही आ रही है। विषयों के साथ स्नातक उपाधि धारित करना अनिवार्य होगा, यानी कि ग्रेजुएशन। तो ये किसके सब्जेक्ट होगा, मैथ के। अब विज्ञान के देखें, विज्ञान विषय के अंतर्गत रसायन शास्त्र, वनस्पति विज्ञान, प्राणी विज्ञान, माइक्रोबायोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, बायो इन्फॉर्मेटिक्स से ही किन्हीं दो विषयों के साथ स्नातक उपाधि धारित करना है, यानी कि ये दो विषय आपके ग्रेजुएशन में होने चाहिए। एवं सामाजिक, अब सामाजिक विज्ञान देखें के अंतर्गत इतिहास, राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र मीन्स यहाँ पर कौन से आ गए, भूगोल, समाजशास्त्र एवं वाणिज्य। वाणिज्य में आपके बीकॉम वाले आ गए। बीकॉम वाले पूछते हैं कि सर हमारा है कि नहीं, तो वाणिज्य है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके राजनीति शास्त्र भी आ गया, इतिहास भी आ गया, अर्थशास्त्र भी आ गया, भूगोल भी आ गया, समाजशास्त्र, वाणिज्य विषय से किसी एक विषय के साथ स्नातक, यानी कि एक विषय में आपको स्नातक उपाधि धारित करना होगा। स्नातक उपाधि निर्धारित प्रतिशत के साथ नियम में उल्लिखित प्रावधान अनुसार धारित करना अनिवार्य होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये आपके पूरे सब्जेक्ट हो गए। अब हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अब जो हमारा चौथा क्वेश्चन है दोस्तों वो है, क्या फाउंडेशन कोर्स से हिंदी एवं अंग्रेजी के टीचर बन सकते हैं? तो इसका भी मैं आदेश आपको बता देता हूं। तो दोस्तों ये आदेश आपके लोक शिक्षण संचालय मध्य प्रदेश से निकला था और इसका आप विषय देखें, उच्च माध्यमिक शिक्षक एवं माध्यमिक शिक्षक के अभ्यर्थियों की नियुक्ति हेतु पूर्व दस्तावेजों के सत्यापन के संबंध में। तो इसमें ही आपके वो आदेश भी दिया गया है कि हिंदी की टीचर बनने के लिए फाउंडेशन को मानता है कि नहीं है। इसी में हम नीचे चलते हैं तो देखेंगे वो आदेश क्या है। अब दोस्तों इसमें आप तीसरे नंबर का पॉइंट देख रहे होंगे कि स्नातक परीक्षा जिस विषय में उत्तीर्ण की गई है उसी विषय की अंकसूची भर्ती नियम 2018 के अनुसार माध्यमिक शिक्षक के नियोजन हेतु मान्य होगी। फाउंडेशन कोर्स के अंतर्गत हिंदी एवं अंग्रेजी उत्तीर्ण परीक्षार्थी माध्यमिक शिक्षक हिंदी एवं अंग्रेजी विषय के पद हेतु नियोजन के लिए मान्य नहीं होंगे। यानी कि जो आपकी फाउंडेशन की हिंदी इंग्लिश है वो आपके मान्य नहीं होगी दोस्तों। हिंदी और अंग्रेजी के आपको शिक्षक बनना है तो ग्रेजुएशन में आपके पास वो लिटरेचर के रूप में होना चाहिए जिसे आप तीन साल पढ़े हो, यानी कि फाउंडेशन को यहाँ पर मान्यता नहीं दी गई। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम दोस्तों। हमारा पांचवा क्वेश्चन है, वर्ग एक जनजाति विभाग की काउंसलिंग कब से शुरू होगी?
तो दोस्तों जनजाति विभाग का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। जैसे आप तीसरे पॉइंट पे देख रहे हैं, प्रथम चरण की काउंसलिंग विशेष शालाओं के लिए प्रवर्धित चयनित प्रतिरक्षित अभ्यर्थी द्वारा दस्तावेजों को अपलोड करना तथा शालाओं को विकल्प चयन करना। यानी आप वेटिंग में हो चाहे सिलेक्शन लिस्ट में हो, जनजाति विभाग पर आपको 16 जून 2020 से 30 जून 2020 तक अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। चौथे नंबर का देखें, जिला स्तर पर अभिलेखों का सत्यापन, सत्यापन होगा 8 जुलाई से 20 जुलाई तक। इसके उपरांत आपकी अंतिम चयन सूची और प्रतीक्षा सूची दोस्तों जारी होगी, है ना। और द्वितीय चरण की जो काउंसलिंग शुरू होगी वो अगस्त में जाकर होगी। तो ये शेड्यूल पूरा डला हुआ है। हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। जो दोस्तों छठवां क्वेश्चन है वो है कि वर्ग 3 के एग्जाम कब से शुरू होंगे। इसके लिए हमें प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की साइट पर जाना होगा। तो दोस्तों ये प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की साइट है जिसमें हम परीक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत देखेंगे कि हमारे वर्ग 3 की जो डेट्स डली हुई वो कब की है। तो दोस्तों यहाँ पर आप चौथे नंबर पर देख रहे होंगे primary school teacher eligibility test 2020 और इसमें आप देख रहे हैं 19 सितंबर 2020 से स्टार्ट है ना। तो 19 सितंबर से आपके एग्जाम स्टार्ट हैं, तो बिल्कुल भी आपके पास कम समय बचा है दोस्तों जो वर्ग 3 की तैयारी कर रहे हैं। तो 19 सितंबर से आपके एग्जाम कंफर्म है क्योंकि आपके प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की साइट पर ये डला हुआ है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सातवां क्वेश्चन है, डॉक्यूमेंट्स में त्रुटि होने पर कोई परेशानी होगी क्या? तो इसे भी हम सरकारी आदेश के अनुसार समझने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों इसका आप पहला पॉइंट देख रहे होंगे कि सत्यापन के दौरान केवल सारभूत कारणों से किसी दस्तावेज को अमान्य किया जा सकेगा। सारभूत कारण होते हैं कोई भी फर्जी डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे बीएड नहीं किया है तो बीएड का लगा दिए, वो फर्जी डॉक्यूमेंट कहलाते हैं। सामान्य टंकण त्रुटि, वर्तनी, अक्षर विन्यास के आधार पर किसी दस्तावेज को अमान्य नहीं किया जाएगा। यानी कि जो टाइपिंग में गलती हो जाती है मार्कशीट में, वो यदि हो रही है तो उससे कोई भी डॉक्यूमेंट्स अमान्य नहीं किया जाएगा। विवाह के कारण होने वाले उपनाम में होने वाले परिवर्तन, यानी कि विवाह के पश्चात उपनाम में महिलाओं के परिवर्तन हो जाता है, उसके आधार पर किसी दस्तावेज को अस्वीकार नहीं किया जाएगा। इसी प्रकार परंपरा के अनुसार पिता अथवा पूर्वजों के नाम, यानी कि पिताजी का सरनेम अलग है, उपनाम अलग है, आपके दादाजी का उपनाम अलग है और आप वो नहीं लगाते हैं तो उसके आधार पर बनाकर दस्तावेजों को अस्वीकार नहीं किया जाएगा, यानी कि उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। किसी भी प्रकार की विरोधाभासी स्थिति में वरिष्ठ कार्यालय आवश्यक मार्गदर्शन प्राप्त किया जा सकेगा। तो आपके डॉक्यूमेंट्स में कोई भी त्रुटि है, नाम संबंधी हो गई या फिर आपके शादी के बाद आपका नाम चेंज हो गया या आपके पिता का उपनाम अलग था आपका अलग है, इन वजहों से आपके कोई भी डॉक्यूमेंट्स अमान्य नहीं किए जाएंगे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो आठवां क्वेश्चन है दोस्तों, दोनों विभागों की चयन सूची एक जैसी है, फिर अभ्यर्थियों को कैसे जॉब मिलेगा? यानी कि और अभ्यर्थी हैं जो वेटिंग लिस्ट में हैं या जो वेटिंग लिस्ट में भी नहीं है। तो दोस्तों आपको पता है कि जो आपके जनजाति विभाग है वो हाल की हाल यानी कि अगस्त में आपकी सेकंड काउंसलिंग शुरू कर रहा है।
जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं शेष विद्यालय के द्वितीय चरण की काउंसलिंग हम भी अगस्त 2020 है ना दोस्तों। तो यहाँ पर जो चयन सूची भी जारी होगी इसमें भी वो नाम रिपीट हो सकते हैं, क्योंकि जब तक ज्वाइनिंग नहीं हो जाएगी वो नाम रिपीट हो सकते हैं। अब ये नाम रिपीट होंगे तो इसका एक ही हल उन्होंने ढूंढा है कि छठवें पॉइंट में उन्होंने लिख दिया है कि शेष विद्यालयों की द्वितीय चरण की काउंसलिंग अगस्त से शुरू हो जाएगी। तो जैसी ही अगस्त से शुरू होगी तो उस समय फिर आपकी जो प्रवर्धित चयन सूची और प्रवर्धित प्रतीक्षा सूची फिर से जारी होगी, उनमें वो नाम हट जाएंगे जो डीपीआई में चयन सूची में या उनकी जो फाइनली चयन सूची है और जिसके आधार पर ज्वाइनिंग हो रही है, यानी कि फाइनली चयन सूची भी एक बार रिपीट हो सकती है आपकी जुलाई 2020 में। लेकिन अगस्त की जो आपकी प्रवर्धित चयन सूची और प्रवर्धित प्रतीक्षा सूची होगी वो डीपीआई से पूरी तरह से भिन्न होगी। जो डीपीआई ने जिन लोगों को ज्वाइनिंग दे दी है उनके नाम स्वतः ही हट जाएंगे। जैसे आप ये नियम देख रहे हैं 8.3 में एक अभ्यर्थी का नाम एक से अधिक नियोक्ता की सूची में सम्मिलित नहीं किया जाएगा, अर्थात उसके द्वारा दिए गए विकल्प के मेरिट के क्रम में एक बार चयन हो जाने, चयन मीन्स ज्वाइनिंग हो जाने के पश्चात उसी अभ्यर्थी का नाम अन्य नियोक्ता की सूची में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। तो जैसे ही डीपीआई ज्वाइनिंग दे देगी तो जो सेकेंड उनकी अगस्त में काउंसलिंग होगी उसकी जो सूची जारी होगी जनजाति विभाग की, उसमें वो नाम रिपीट नहीं होंगे जो डीपीआई ने ज्वाइनिंग के लिए दे दिए हैं दोस्तों। तो यहाँ पर वेटिंग वालों की वेटिंग क्लियर हो जाएगी और यदि पोस्टें बचती हैं तो जो वेटिंग में नहीं है उनकी भी संभावना बन जाएगी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नवा क्वेश्चन है सर दोस्तों कि डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, तो इसे भी हम देख लेते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हमें टीचर्स एंड रिक्वायरमेंट काउंसलिंग की वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, जहां हम डीपीआई पर क्लिक करेंगे। डीपीआई पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप यहां पर नीचे जाएंगे तो यहां पर आपको ये नियोजन की प्रक्रिया दिख जाएगी। इसमें आप देखें अभ्यर्थी की शैक्षणिक योग्यता। शैक्षणिक योग्यता क्या होती है दोस्तों, आपके डीएड हो गया या आपने बीएड किया है या फिर डीएलएड किया है, ठीक है। शिक्षण प्रशिक्षण योग्यता डीएड, डीएलएड, डीएड है ना। और शैक्षणिक योग्यता क्या हो गई, आपने बीए किया हो या वर्ग ए के लिए आपने एमए, एमएससी जो भी किया हो, जिस सब्जेक्ट से आपने एग्जाम दिए हैं उसकी, है ना। इसके बाद हो गया आपका जाति प्रमाण पत्र, इसके बाद हो गया अतिथि शिक्षक के प्रकरण में अनुभव प्रमाण पत्र, है ना। तो ये सब, तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपको एक तो ग्रेजुएशन वर्ग दो के लिए या वर्ग एक की बात करें तो पोस्ट ग्रेजुएशन, शिक्षण प्रशिक्षण योग्यता जिसमें आपके बीएड, डीएड या डीएलएड आ गया, जाति प्रमाण पत्र आ गया, आपका अतिथि शिक्षक प्रमाण पत्र आ गया। अब ये आपको सब चाहिए दोस्तों। अब इससे संबंधित एक आदेश भी है, उसमें देखें आप, विषय तथा वर्गवार निर्धारित दस्तावेजों के अतिरिक्त किसी भी अभ्यर्थी से किसी अन्य दस्तावेज की मांग नहीं की जाएगी, ठीक है। सत्यापनकर्ता के अभ्यर्थी द्वारा अपलोड, जो आपने अपलोड किए गए दस्तावेजों का ही मूल दस्तावेजों का सत्यापन करना है, तो वही दस्तावेज चाहिए जो आपने अपलोड किए हैं। तो आपको पता है कि आपने क्या क्या अपलोड किए, वही यहाँ पर चाहिए। किसी भी दस्तावेज की अनुपलब्धता में दशा में किसी प्रकार के अन्य दस्तावेज की मांग अथवा शपथ पत्र आदि को ग्रहण किया जाना पूर्णतः वर्जित रहेगा। जैसे कि आपने कहा कि भैया हमारे पास बीएड नहीं है लेकिन शपथ पत्र हम लगा सकते हैं, तो वो मान्य नहीं होगा। आपके डॉक्यूमेंट्स पूरे होने चाहिए, जो आपने अपलोड किए हैं उनका ही वेरिफिकेशन होना है, उसके अतिरिक्त कोई भी डॉक्यूमेंट्स आपको नहीं चाहिए। दोस्तों दसवां क्वेश्चन है कि वेरिफिकेशन सेंटर का पता कैसे चलेगा। तो दोस्तों वेरिफिकेशन का सेंटर का पता आपको लोक शिक्षण संचालय मध्य प्रदेश की जो वेबसाइट है उन पर चल जाएगा, यानी कि यहाँ पर आपके सब अपडेट आते रहते हैं, यहाँ पर वो लिस्ट डल जाएगी। आपने जो भी ईमेल आईडी अपडेट कराया है या जो भी ईमेल आईडी डाला है उस पर सूचना आ जाएगी, जो भी आपने मोबाइल नंबर दिया है उसमें मैसेज के जरिए सूचना आ जाएगी, यानी कहीं ना कहीं से आपके पास सूचना पहुँच जाएगी। और सबसे बड़ा ये है कि एम पी ऑनलाइन पर देखते रहें तो यहाँ पर भी वो लिस्ट आ जाएगी, कौन से डेट में किन लोगों को कहाँ पर जाना है, यानी कि वेरिफिकेशन सेंटर का नाम और डेट सब एक साथ आ जाएंगी। अब दोस्तों जो लास्ट क्वेश्चन है वो है वर्ग दो जनजाति विभाग की पोस्ट कब तक जारी होंगी। तो दोस्तों जनजाति विभाग की जो पोस्टें हैं वो आपके जारी हो सकती हैं जून के लास्ट वीक में दोस्तों, और उसके लिए हमें मुहिम भी चलानी होगी, यानी कि हम बहुत जल्दी ज़्यादातर कुछ ही दिनों में आपके वर्ग दो की पोस्टों के लिए सोशल मीडिया पर मुहिम चलाने वाले हैं, जिसे आपको सफल जरूर बनाना है दोस्तों। और अधिकतर उम्मीद है कि जून के लास्ट वीक में आपकी वर्ग दो की जो जनजाति विभाग की जो पोस्टें हैं वो डिक्लेयर हो जाएंगी। और मैंने आपको जो भी आपके क्वेश्चन है उनसे संबंधित काफ़ी वीडियो बना दिए हैं, तो उन्हें भी आप सर्च कर कर इस पर देख सकते हैं दोस्तों। तो ये वीडियो एक सूचना मात्र था, आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, और जिन भाई बहनों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि अक्सर ऐसे वीडियो मैं लाता रहता हूँ। आपने इस वीडियो को देखने के लिए इतना समय निकाला उसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद।